अलो क्लास कैसे सब लोग I hope सब लोग मस्त होगे तुम लोग वर्ट पार पड़ रहे थे राइट वर्ट पावर वर्ट पावर में हम लोग पड़ रहे थे रूट सिस्टम के बाया में रिविजन के साथ सुरू करते हैं रूट सिस्टम में हमने पढ़ा था थियोस मोनो पॉली थियोस मिस पढ़ा था गौड मोनो मिस पढ़ा था वन पॉली मिस पढ़ा था मेनी और ए मिस पढ़ा था कि जब भी प्रेफिक्स करते हैं वर्ट के साथ एक हो तो इसका अर्थ होता है नौट से और भी कई चीज़ा लोग ने पढ़ा था तो आज की इस क्लास रूट सिस्टम के अधार पर शुरू करते हैं राइट तो आज हम पढ़ेंगे रूट सिस्टम गैमर्स के बारे में वाट इस गैमर्स राइट गैमर्स में उता है मैरीज तो कुछ वाट मैं लिपता हूँ उनको जच करने की कोशिच करना जैसे Monogamy Polygamy Fear Bigamy Fear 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 लिखेंगे Fear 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 Misandae Mesagynum Wisogym borrow What was this? Is it? कि गैवी कि आप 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 मैंने कुछ संटेस्ट दिये हैं इसको आप कि गैवेस के अधार पर जज करने की कोजिस करो राइट थर्टी से केंड तर समय दिया हुए कि तो आप सभी ने ट्राइ करा होगा मैं रब करता हूं फिर एक एक को समझाता हूं राइट अब मैंने समझाया था कि एक वाट से हम चार वर्ड कैसे बना सकते हैं नाउन एड्जेक्टिव एड़ वर्ब और नाउन में भी दो तरीके से एक तो परसन के लिए और एक और पूरे ग्रूप के लिए तो मैंने पिछली क्लास में बनता है था कि एक वर्ड से हम चार वर्ड बना सकते राइट तो पहला वर्ड उटाते हैं कि मोनो गैमी राइट मोनो गैमी विज क्या होता है मोनो मिज होता है पहले ही मैंने बता है मोनो मिज सिंगल यर्वान और गैमी विजल गैमास मिज मेरेग होता है है तो मैरिज तो का सकते हैं मोनोगयवी मिल्स वह अप्रथा जिसमें एक साधी की बात हो लिख सकते हैं कस्टम ओफ वान मैरिज अब देखो मोनोगयवी से क्या बना सकते हैं चार बन देखो मोनोगयवी से बना सकते हैं मोनोगयवी नायुद है राइट आप देखो मोनो गैमिस्ट से क्या बना सकते हैं मोनो गैमिस्ट राइट फिर बना सकते हैं मोनो गैमिस्ट फिर बना सकते हैं मोनो गैमिस्ट राइट अब देखो जब यह मैंने बताया था कि हम किसी वर्ड के साथ आई एस्ट जोड़ते हैं तो वह पर्सन को रिपर्चेंट करता हैं और यह हमेशा नाउन होते हैं फिर मैंने बोला था ओ यू सा ओ यू एस लगाने पर एड्जेक्टिव होता है और जब हम एड्जेक्टिव के साथ एल्वाई जोड़ते हैं तो हमेशा एड्वब बनता हैं तो देखो मैंने आपको बताया एक से वर्ड पावर्ड और आपने तीन खुद बखुद बना ल करनी बना लिए आप देखो मोड़ोमिmmis क्या होगा मोड़ोमिंस उसे कहेंब जो एक साथी में विशुषा सब्खता ओं कि ग्या कně सबता हूं कि नाउन एड्जेक्टिव एड्वाब में कनवर्ट करने ना मैं सारे इंवर्ट को कनवर्ट करके नहीं बताऊंगो राइट कि अब देखो कि मोनोगैमी हो गया अब क्या बना सकते हैं कि बाई में इसका पिछली प्लास को बताया था बाई गैमी हो गया और क्या हो सकता है पॉली एम हो गया अब देखो यहां बाई लट गया वाई में दो पॉली में इसलिवी क्लास में रहता है था पॉली कार्थ होता है मेरी और गैर्मस कार्थ होता है मैरीज तो बाई गैर्मी में इस कस्टम आप तू मैरीजेज पॉली में इस कस्टम आप मैरीजेज राइट आप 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 लोग समझ गया होंगे नोट आउन करो आप आप समय नोट आउन कर लिया होगा अब जेफो नेइस्ट वाट आप आप अली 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 ऑ ओ यहलागे तक हो नहीं में डेखो पॉली अंडिया पॉल्ली जीनी जानने से पहले हम जानेंगे कि एंड्रॉज और जीनी मीज क्या होता है तो रूट सिस्टम में एंड्रॉज को पुरॉज से रिलेट करते हैं जबकि जीनी को इस्त्री से रिलेट करते हैं जहां भी एंड्रॉरस आये तो समझ जाना कही न कही पुरॉज की बात हहला है और जहां जीनी की बात आजाए वहार समझ जाना इस्तरी की बात पुरिए नोड़ाइब नोड़ाइब लिया अब देखो पॉली एंडी मीज़ पॉली मीज़ मेनी और एंड्राइब मीज़ क्या बता है मैंने पुरूस या मेन जीनी मीज़ मैंने बताया इस्तरी राइट तो पॉली एंडी मीज़ क्या होगा जिस वन अपर्शन अपर्शन वू है जीनी मीज़ पॉली एंडी मेरी अज़ बताया इस्तरी राइट इस्तरी राइट इस्तरी राइट इस्तरी राइट पॉली जीनी भी जोगा अपर्शन वू है इस्तरी राइट राइट तो मैंने इस्तरी एंडी और जीनी कार्श बताया और पॉली को पहले से पता था तो आपने ज़ज कर लिया कि पॉली एंडी का मतलब यही होगा कि किसी भी औरत का एक से ज्यादा मैं जिचे 住, एक से ज्यादा हजबेंड हो, एक से ज्यादा इस्तरी उसने साधी करी हो अपना का पॉली एंड़ी और जब जिसके एक से ज्यादा वाइड हूँ, राइट, समझ गया होगे, रब कर्टू, रोट डाउन कर्टू अब नेक्स रोट देखो, मिसो कैमी, मिसो एंडे, मिसो जेनी, फिलो, एंडे, फिलो एंडे बादे को, फिलो जेनी लिख दो, राइट, देखो, मिसो और, मिसो कैमी, मिसो एंडे, मिसो जीनी, फिलो जीनी, इनको समझने से पहले, मिसो एंडे, मिसो और, फिलो का मतलब जाना ज़रूरी, राइट, तो मिसो मिस होता है, फिलो मिस, जहां भी फाइल सकता है, तो रूट लेवल में, मिसो का मतलब होता है, हेट से, जबकि फिलो का आठ होता है, लब से, तो मिसो और, फिलो एक दूसरे क्या पोजिट होता है, राइट, तो रख कर दूप, अब देखो, आई होप आप सब लोग समझा होगी, मिसो कैमी मिस होगा, अट्रेटीशन या कस्टम, हूँ, हेट्स ओफ मैरीजेज, मतलब, साधी से घेरणा का प्रथा, अब इसी तरीके देखो, मिसो और इन्री मेंज, पूर्सो से, घेरना, राइट, इसी तरीके, मिसो जी नी देखो, तो हो जाएगा, स्ट्रियों से, घेरना, आप देखो, फिलो जीनी, यहीं पे हो जाएगा, फिलो जीनी मेंज, इस्ट्रियों से, कि रिस्पेक्ट, बादा, सम्मान, या, प्रेम, राइट, तो मैंने, आज आपको, पांचे रूट, सिस्टम बताए, और, मैंने, कम से कम, दस बालर से जादे, वर्ट पाउर बताया, और, इसी तरीके से, आप 3-4 वर्ट पाउर खुद से तयार कर लेगे, तो आज की क्लास में इतना ही, जैसे फिलो मैंने बताया, फिलो जीनी बताया, तो फिलो एंड़ी भी बना सकते हो, फिलो गैवी भी बना सकते हो, वलब साधी से गेड़ा की जगा, साधी से प्रेम आएंगे, तो आप रूट सिस्टम से जान सब होगे, कि कहां पर क्या होगा, तो आज की क्लास में इतना ही, फिर भी लेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए, जै हिन, जै भालत!